हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दो बहनों की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ, जिसमें एक बहन जन्म से ही जादू करती है और दूसरी बहन आम इंसान है। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। arendelle की राजकुमारी एल्सा के पास जादुई शक्तियां हैं जो उसे बर्फ को नियंत्रित करने की शक्ति देती हैं। अक्सर उनका उपयोग अपनी छोटी बहन एना के साथ खेलने के लिए करती है। जब एल्सा गलती से एना को अपने जादू से घायल कर देती है तो उनके माता-पिता उन्हें ग्रैंड पब्बी के झुंड में पत्थर जैसे दिखने वाले लोगों की एक कॉलोनी में ले जाते हैं, जो एना को ठीक कर देता है, लेकिन एल्सा के जादू की उसकी यादों को मिटा देता है। ग्रैंड पब्बी ने एल्सा को चेतावनी दी कि उसे अपनी शक्तियों को नियंत्रित करना सीखना होगा और डर उसका सबसे बड़ा दुश्मन होगा। फिर दोनों बहनें महल के अंदर अलग अलग रहती हैं, जिनके द्वार जनता के लिए बंद हैं। अपनी बढ़ती अनियंत्रित शक्तियों के डर से एल्सा ने एना के साथ सभी संपर्क बंद कर दिए, जिससे वे दोनों बहनें एक दूसरे से दूर हो गई। जब बहनें जवान होती हैं तो राजा और रानी समुद्र में खो जाते हैं और उन्हें मृत मान लिया जाता है। 21 साल की उम्र में एल्सा को रानी का ताज पहनाया जाने वाला है, लेकिन उसे डर है कि उसकी प्रजा उसके जादू का पता लगा लेगी और उससे डरने लगेगी। महल के द्वार वर्षों में पहली बार जनता और आने वाले मेहमानों के लिए खोले गए हैं, जिनमें षड्यंत्रकारी ड्यूक ऑफ वेसल्टन और दक्षिणी द्वीप समूह के सुंदर राजकुमार हंस भी शामिल हैं। एल्सा का राज्याभिषेक बिना किसी घटना के होता है, लेकिन वह एना से दूर रहती है। उत्सव के दौरान एना और हंस के बीच एक रोमांटिक संबंध विकसित हो जाता है, लेकिन जब वे उसका आशीर्वाद मांगते हैं तो एल्सा आपत्ति जताती है। एना विरोध करती है और एल्सा से अपने डर के बारे में समझाने की विनती करती है। भावनात्मक तनाव के कारण एल्सा गलती से अदालत के सामने अपनी शक्तियां प्रकट कर देती है। ड्यूक उसको दुष्ट जादूगरनी बोलता है तो एल्सा उत्तरी पर्वत की ओर भाग जाती है, जहां वह अपनी शक्तियों को स्वीकार करती है और एक साधु जीवन जीने के लिए एक बर्फ महल का निर्माण करती है। लेकिन उसके जादू ने arendelle को कभी न खत्म होने वाली सर्दी की चपेट में ला दिया है। एना एल्सा को ढूंढने के लिए महल से चली जाती है और अपने पीछे हंस को कमान सौंपकर राज्य का ध्यान रखने को बोल जाती है। खो जाने के बाद उसकी मुलाकात क्रिस्टोफ नाम के एक बंदे और उसके रेंडियर स्वेन से होती है, जो उसे पहाड़ों पर ले जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जाते हुए रास्ते में उनके पीछे भेड़िए पड़ जाते हैं और वो सभी बाल बाल बचते हैं, लेकिन भेड़ियों के हमले से क्रिस्टोफ की स्लेज को नुकसान पहुंचा। पैदल यात्रा जारी रखने के लिए मजबूर एना और क्रिस्टोफ ओलाफ से मिलते हैं, जो एल्सा द्वारा अनजाने में बनाया गया एक बात करने वाला स्नोमैन है, जो उन्हें उसके पास मार्गदर्शन करने की पेशकश करता है। जब एना का घोड़ा उसके बिना arendelle में वापस आता है तो हंस ड्यूक के गुंडों के साथ उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ता है, जिनको ड्यूक ने गुप्त रूप से एल्सा को मारने का आदेश दिया था। जब एना बर्फ के महल में पहुंचती है और एल्सा को बताती है कि arendelle का क्या हाल हो गया है, तो भयभीत एल्सा कबूल करती है कि वह नहीं जानती कि उसके जादू को कैसे खत्म किया जाए। उसके डर के कारण उसकी शक्तियां एक बार फिर प्रकट हो जाती हैं और वह गलती से एना के दिल को बर्फ में जमा देती है, जिससे वह घातक रूप से घायल हो जाती है।
एना को सुरक्षित रखने की हताशा में एल्सा ने मार्शमैलो नाम का एक विशाल हिम राक्षस बनाया, जो एना, क्रिस्टोफ और ओलाफ का पीछा करता है। एना पर एल्सा के जादू के प्रभाव को महसूस करते हुए क्रिस्टोफ उसे ट्रोल्स अपने दत्तक परिवार के पास ले जाता है। ग्रैंड पब्बी ने खुलासा किया कि जब तक सच्चे प्यार का इजहार जादू को उलट नहीं देता, तब तक एना जमती जाएगी और फिर वो हमेशा के लिए बर्फ बन जाएगी। क्रिस्टोफ और ओलाफ एना को वापस घर ले जाते हैं ताकि हंस उसे सच्चे प्यार का किस दे सके। हंस और उसके लोग एल्सा के महल तक पहुंचते हैं, फिर वो सभी मार्शमैलो से लड़ते हैं और उसको हराते हैं, जो एक खाई में गिर जाता है और एल्सा को पकड़ लेते हैं। एना को हंस के हवाले कर दिया जाता है, लेकिन उसे चूमने के बजाय हंस ने खुलासा किया कि वह वास्तव में दोनों बहनों को खत्म करके arendelle के सिंहासन पर कब्जा करने की योजना बना रहा था। हंस टूटे हुए दिल वाली एना को मरने के लिए एक कमरे में बंद कर देता है और फिर महल के लोग और ड्यूक को यह विश्वास दिलाने के लिए प्रेरित करता है कि वह एल्सा के जादू से मर गई। वह रानी को फांसी देने का आदेश देता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वह अपनी हिरासत कोठरी से भाग निकली है। ओलाफ ने एना को मुक्त कर दिया और वे क्रिस्टोफ से मिलने के लिए बाहर बर्फीले तूफान में चले गए, जिसके बारे में ओलाफ ने खुलासा किया कि वह उससे प्यार करता है। हंस ने बाहर एल्सा का सामना किया और दावा किया कि उसने एना को मार डाला, जिससे एल्सा टूट गई और अचानक तूफान रुक गया। हंस द्वारा एल्सा को मारने से कुछ वक्त पहले एना रास्ते में छलांग लगाती है और हंस को रोककर पूरी तरह से बर्फ में जमकर एक बर्फीले स्टेचू के रूप में जम जाती है। तबाह होकर एल्सा अपनी बहन को गले लगाती है और शोक मनाती है और एना से अपने प्यार का इजहार करती है, तो एना पिघलने लगती है, यह महसूस करते हुए कि प्यार उसके जादू को नियंत्रित करने की कुंजी है। एल्सा असीमित सर्दी को दूर कर देती है और ओलाफ को गर्मी का अनुभव करने के लिए एक छोटा सा बादल देती है। हंस को उसके राजद्रोह के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया और arendelle से निर्वासित कर दिया गया, जबकि एल्सा ने ड्यूक को वापस पाने के लिए वेसल्टन के साथ व्यापार समझौते को रद्द कर दिया। एना क्रिस्टोफ को एक नई स्लेज देती है और दोनों को चुंबन मिलता है। बहनें फिर से मिल जाती हैं और एल्सा वादा करती है कि वह महल के दरवाजों पर फिर कभी ताला नहीं लगाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर जाए, आपके लिए तो ये फ्री है, लेकिन हमें इससे बहुत प्रेरणा मिलती है।